Everyone, welcome back to Kingdom of Learning. तो this is very important video क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स का जो ओबीई के लिए प्रोटेस्ट चल रहा है उसके बारे में। एज you all know कि बहुत दिन हो गए हैं ये प्रोटेस्ट स्टार्ट हुए और अब इस प्रोटेस्ट ने एक बिल्कुल ही अलग टर्न ले लिया है। मीन्स इस प्रोटेस्ट का अब दिल्ली यूनिवर्सिटी ने कहीं का कहीं घुमा दिया है। तो अब उस पर क्या है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं, फ़ोन कॉल्स भी आ रहे हैं, मैसेजेस भी आ रहे हैं कि मैम अब इस प्रोटेस्ट का क्या हुआ, क्या ये प्रोटेस्ट ख़त्म हो गया है, क्या अब हमारा ओबीई होने का कोई चांस नहीं है। तो उसी बारे में हम इसमें डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। मीन्स जो स्टूडेंट्स मेरे टच में थे, जिनकी थ्रू मुझे सारी इन्फॉर्मेशन आ रही थी कि प्रोटेस्ट में अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है, पिछले तीन चार दिन से उनकी तरफ से कोई मैसेज नहीं आया। So that's why I got worried कि सब ठीक है या नहीं है। तो फिर मैंने यूट्यूब पर भी कुछ वीडियोस देखी जिसमें ये समझ में आया, ये पता चला कि कुछ जो चार उनके लीडर्स थे, जो स्टूडेंट्स थे, मीन्स उनके ऊपर एफआईआर कर दी गई है and and they are missing. तो I really got worried. फिर मैंने उन बच्चों को मैसेज किया कि आर यू ऑल फाइन। तो वहाँ से मुझे जो आंसर्स आए वो ये थे कि मैम DU ने हमारे ऊपर पुलिस की एफआईआर करवा दी है और ये जो चार स्टूडेंट्स हैं इनका एक लास्ट वीडियो आया था तीन दो तीन दिन पहले और उसके बाद से ये चारों स्टूडेंट्स जो हैं ये गायब हैं। मीन्स इनके बारे में किसी को कुछ नहीं पता कि ये कहाँ हैं। इवन इन्होंने ये भी बोला था कि अगर DU ने हमारी डिमांड को नहीं माना तो हम मीन्स सुसाइड कर लेंगे। तो अब इसके बारे में then I started searching for other videos on this thing on YouTube. तो जब मीन्स मैंने यूट्यूब पर चेक किया तो ये बात सही थी कि ये चारों बच्चे जो हैं वो मिसिंग थे और मीन्स किसी को नहीं पता कि ये कहाँ हैं और इनकी जो कंडीशन थी वो बहुत बुरी लग रही थी उस वीडियो में जो इन्होंने खुद डाला था, I think Twitter पे डाला था इन्होंने। और अब जो आज मुझे अपडेट मिला है, मीन्स आज भी मैंने कहीं पर देखा है कि अब ये पता चला है कि इनमें से जो एक दिव्यांशु नाम के स्टूडेंट हैं उनको पुलिस काउंसलिंग में भेजा गया है। मीन्स उनको और उनकी फैमिली को समन मिला था दिल्ली पुलिस की तरफ से और उनकी दिल्ली यूनिवर्सिटी से मीन्स सॉरी दिल्ली पुलिस से काउंसलिंग हो रही है। तो अब यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि वो स्टूडेंट्स कौन हैं। मीन्स वो स्टूडेंट्स हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स और उन्होंने प्रोटेस्ट क्यों किया? क्योंकि उनको कोई प्रॉब्लम थी, वो किसी चीज़ के लिए अग्री नहीं कर रहे थे। वो ही नहीं, मीन्स वो कोई चार बच्चे अकेले नहीं थे, उनके साथ दिल्ली यूनिवर्सिटी के हज़ारों स्टूडेंट्स और भी हैं। मीन्स चालीस पचास हज़ार स्टूडेंट्स ने उनके ऑनलाइन फॉर्म्स पर साइन किए थे। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी मीन्स इतना ज़्यादा उनका अपने स्टूडेंट्स के साथ गैप है, मीन्स कोई कम्युनिकेशन ही नहीं है, कोई इंटरेक्शन ही नहीं है अपने स्टूडेंट्स के साथ कि वो खुद बुलाकर अपने स्टूडेंट्स को सामने बिठाएँ। मीन्स वाइस चांसलर कहाँ है दिल्ली यूनिवर्सिटी के? क्या वो ये काम खुद नहीं कर सकते थे? क्या वो स्टूडेंट लीडर्स को ही एक अपने सामने नहीं बिठाकर उनसे बात कर सकते थे, उनकी काउंसलिंग कर सकते थे? अगर उन्हें लगता था कि स्टूडेंट्स की डिमांड गलत है तो क्या वो उन्हें कन्विंस नहीं कर सकते थे? क्या वो उन्हें समझा नहीं सकते थे कि आपकी ये ये प्रॉब्लम्स हैं और यहाँ पर हमारा ये ये पॉइंट है? Means Delhi University is so rigid कि उनको मीन्स उन्होंने अपने ही स्टूडेंट्स को पुलिस के हवाले कर दिया। This is too much. तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर जो आते हैं, वीडियोस निकालते हैं कि ये है वो है, बहुत स्वीटली बात करते हैं, but I think he is like not taking things of student seriously. अब यहाँ पर अगर आप यूट्यूब पर देखें तो अब इस प्रोटेस्ट का बिल्कुल ही एक अलग रूप बन चुका है। बहुत सारे मीन्स यहाँ पर एक पॉलिटिक्स भी स्टार्ट हो गई है। मीन्स जो पहले कोई डूसू के लीडर्स थे उन्होंने कुछ स्टूडेंट्स के साथ धोखा किया और उन्होंने ही स्टूडेंट्स को फंसवाया है। ऐसी ऐसी बातें भी हो रही हैं। और अब कुछ नए लीडर्स हैं जो दोबारा से प्रोटेस्ट करने की स्टार्ट मीन्स बात कर रहे हैं। और अब जो बात आ रही है कि वो इलेवेंथ अप्रैल को फिर से एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होगा। इवन उस प्रोटेस्ट में they are going to leave their demand in front of prime minister. But कहाँ पर हैं सब? मीन्स किसी को समझ ही नहीं आ रहा, किसी को पता ही नहीं चल रहा कि स्टूडेंट्स इतनी परेशानी में हैं। स्टूडेंट्स ही तो हैं वो, बच्चे ही तो हैं, उनके फैमिली को, उनके पेरेंट्स को परेशान किया जा रहा है, उन्हें परेशान किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? अगर मीन्स दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और इतना बड़ा जो उनका मीन्स ऑफिस है, वहाँ पर इतने सारे लोग हैं, इतनी सारी अथॉरिटीज़ हैं, उनके पास इतने भी गट्स नहीं है कि वो अपने स्टूडेंट्स का मैटर खुद सॉल्व कर सकें। उन्होंने वहाँ पर 144 लगवा दिया, 188 लगवा दिया। फिर यहाँ पर एक मैडम है जो प्रॉक्टर हैं, उनका एक वीडियो आया था कि वो कह रही थी कि ये सारा प्रोटेस्ट इलीगल है, ये है वो है। तो इलीगल कहाँ से हुआ? मीन्स पहले स्टूडेंट्स ने पुलिस से परमिशन ली थी, उन्होंने लेटर्स दिखाए थे हमें, मीन्स उन्होंने बच्चों ने हमें सेंड किए थे कि ये लेटर्स हमें मिले हैं, ये परमिशन हमें पुलिस से मिली है। उन्होंने मीन्स पूरा पुलिस को पहले इन्फॉर्म किया था कि हम यहाँ पर प्रोटेस्ट करेंगे। और अब है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में उन स्टूडेंट्स के मीन्स आने पर भी बैन कर दिया गया है। तो वाई? और फिर इसके साथ अब एक नई चीज़ और है कि अब के वाई एस जो क्रांतिकारी युवा संगठन है वो भी इस प्रोटेस्ट में ज्वाइन हो गए हैं, क्योंकि उनकी भी डिमांड्स हैं कि जो 5000 से भी ज़्यादा जो एस ओ एल के स्टूडेंट्स हैं उनको कोई स्टडी मटेरियल नहीं मिला, वो लोग कैसे ओपन बुक मीन्स अगर ओबी नहीं होता तो वो ऑफलाइन एग्जाम्स में कैसे अपीयर होंगे। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। और अब ऐसा लगता है कि जो पहले प्रोटेस्ट हुआ था मींस ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट करने के लिए उससे भी बड़ा प्रोटेस्ट अब ये बन गया है ओबीई के लिए। और इसमें higher authorities, even prime minister और you can say chief minister of Delhi, इन सबको बीच में आना ही पड़ेगा, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर हैं, जो डीन ऑफ एग्जामिनेशन है, उनके कंट्रोल में तो कुछ है ही नहीं। मीन्स या तो वो कुछ करना चाहते नहीं है या फिर वो कर सकते नहीं हैं, इनमें से दो ही चीज़ें हो सकती हैं। तो अब आप क्या चाहते हैं, मीन्स आप स्टूडेंट्स हैं, आप अपनी जो भी थिंकिंग है आप उसे एक्सप्रेस कर सकते हैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में। एंड आई होप कि दिल्ली यूनिवर्सिटी जो बिल्कुल डेफ एंड डम बन चुकी है, उनके कानों पर कुछ असर पड़ता है और वो स्टूडेंट्स के उन मीन्स अगर बच्चे हैं, अगर बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कहीं पर जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली उनके पेरेंट्स भी नहीं चाहते ये चीज़ें, पेरेंट्स भी परेशान हैं, तो इतनी सारी फैमिलीज जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाती हैं। तो why not university just find out any solution? So this is a big question. So here I end the video. I hope आपको पूरी अपडेट मिल गई होगी कि अब इलेवेंथ अप्रैल से फिर से प्रोटेस्ट होना है। एंड आई विश कि उससे पहले ही दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है कोई डिसीजन ले ले और इस तरह के प्रोटेस्ट जो है ये सब खत्म हो जाएं और स्टूडेंट्स जो हैं वो अपनी पढ़ाई पर फोकस करें। सो आई थिंक कि कुछ असर पड़ेगा दिल्ली यूनिवर्सिटी के ऊपर, कुछ उनको मीन्स बेटर सेंस प्रिवेल होगी and let us hope for the best. So let us see what happens next. As soon as I'll get any other update, I'll definitely let you all know. So stay tuned for that and please share this video. Thank you so much.